नमस्कार दोस्तों आपको अपना आजीस दोस्त दोक्टर उरुक्रम शर्मा दोस्तों जिन्द ATM के अंदर बहुत सारी चीज़ें जिसने हह लेकिन एक चीज़ आपके पास है जो सब्से कीमती होती है पर उस चीज़ का जब चाहे तब आप रिएक प्रियोग करने हैं क्यां है लेकिन इस किम्ती चीज़ का आपने दिन में उरे 24 घंटे में जद ऐसे इंग उफ्योंग करना बंद कर दिया तो मुरारी बापू भी दावा करता है इस बात का की 26 घंटे में छे रर ये काम नहीं करें न online इस कीम्ती चीज़ का उपयोग नहीं करें तो आपकी जिन्द की खुशाल होगे जिया आप शाय समझ गया हूँगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ क्रोध की पूरे दिन में छे समय ऐसे हैं जिस पर आप क्रोध करना बंद कर दिया और फिर आप देख लिजे दावा है कि जिन्द की कितनी खुशाल होगी एक तो सुबह जब भी आप उठें उठते कभी गुस्सा नहीं करें प्रसंद रुचित मन के अंदर उठें आप वो आपको जो सुबह प्रभात है वो इतनी खुशूरत लगेगी और आप के खिलते वे चेरे को देखकर पूरे घर का वातरण पिर मुस्कुराट भरा हुज क्योंकि जितने परिवार के सदस्य हैं उनकी जिन्दगी खुशाली आपसे जुड़ी हुई है तो तै करिए कि उठते ही कभी भी हम लोग गुस्सा नहीं करेंगे दूसरा हम लोग सभी किसी भी तरीकी की अबादत करते हैं को मस्जिद में जाता है को मंदिर में जाता है गुरुद द्वारे में जाता है या हम घर पे बैठके अबादत करते हैं जितना भी समय हम देते हैं उस पूजा के समय अबादत के समय प्रात्ना के समय हम लोग बिल वहाँ से हचाहे Yum तो आप तो निकल लए आपका तो गुस्टा है उससे घर का तो मावल आपने खराब करी है और जब आप अपने व्यापार वे अपने नौकरी पर जाएंगे तो वहां क्या हाल करेंगे आप अपने गुस्से के कारण अपने कारोबार पे भी effect आएगा आपकी नौकरी जहां आप कर रहे हैं वहां भी आप बेतर धंसे काम नहीं कर पाएंगे काम करने जाते समय गुस्सा बिलकुल नहीं करें शाम को जब आप अपने कारोबार से नौकरी से लौट कर आ रहे हैं तो घर आपकर कभी भी गुस्सा नहीं करें आपका गुस्सा घर आते गुस्सा करना इस ओफिस की चड़ चड़ा आड़ कारोबार का मंदा होना या कारोबार में कोई तक्लीफ होना उसको वहीं छोड़ कर आएं आप आपके बच्चे आपकी पतनी आपकी माता जी इस बात की प्रतिक्षा नहीं कर रहे कि आप वहां से गए हैं तो वहां से आप गिफ्ट लेकर आएंगे उनकी गुस्से में उनको देंगे वो आपका मुस्कराता वा चेरा देखकर जीते हैं और जब आप घर आएंगे आते समय कुछ न कुछ चीज आप साथ लेकर आईए, आपके बच्चे आपका इंतजार करते हैं, इसके बाद में जब भी आप भोजन करते हैं, भोजन करते समय आप ये खाली अन्न नहीं खा रहें, ये रोटी नहीं खा रहें, आपना पेट की ब्रह्म हैं, और आपको ये ब्रह्म के रूप में जो सामगरी परोसी गई है, उसके अंदर कितने तरीके का स्वाद है, पत्नी ने भी ये सोच के बनायोगा, वो आएंगे, उनके लिए किस तरीके सबजी चीए, उनको क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, सब पसंद का ध जिहान रखा और अपने भाव उसके अंदर दिये, तो जिस तरीके के भाव दिये, वैसा ही बोजन बन के तयार हुआ, और वो एक प्रसाद है, और हम लोग क्या करते हैं, कि जरासी सबजी में नमक कम हुआ, मिर्च मसाले कम हुए, पसंद का कुछ जरास हुआ, हम ठाली को जड़क देते हैं, ऐसा करके हम अपने पाउं पे खुद कुलाड़ी मारते हैं, हम हमारे खुशाल जिंदगी के अंदर एक खुद अवरोदक बन जाते हैं, तो भोजन के समय कभी भी आप गुस्ता नहीं करें, और सबसे आखिर में जब आप पूरे दिन का सारा काम कर रहे आप देखिए, आपने उठते समय आपने गुस्ता नहीं किया, प्रातना के समय आपने गुस्ता नहीं किया, कारी पर जाते हुए आपने गुस्ता नहीं किया, कारी से आते हुए आपने गुस्ता नहीं किया, भोजन करते हुए आपने गुस्ता नहीं किया, तो आपका दिन पूरा का पूरा कितना खुशाल दिख रहा है आपको और रात को सोते समय आप बिल्कुल गुस्सा करके ना सोएं मुरारी बापू खुद कहते हैं कि रात को सोते समय सुर बने असुर ना बने कर्ण बने कुम्ब करन ना बने तो सुबह उठने से लेके रात को सोने तक के लिए 6 वक्त ऐसे हैं जब हमें गुसा नहीं करना और ये पक्का मानिये आप इस बात के लिए कि अपने इन 6 समय पर गुसा करना बंग कर दिया तो शायर आप से और आपके परिवार से खुशाल कोई दूसरा परिवार नहीं हो सक तो आपको करना है आज से ही करना है कि हम इन 6 समय पर कभी गुसा नहीं करेंगे आपका दिन शुबह मंगलमग